दोस्तों नमस्कार मैं सुर्यर अठोल और आज मैं आपको कुदरगर धाम का दर्शन कराने के लिए लेकर आया हुआ हूँ तो आपको मैं चलिए कुदरगर धाम दर्शन कराता हूँ यह आप सिठी देख रहे हैं इन सिठी के माध्यम से हम कुदरगर धाम जाते हैं दोस्तों इन सिठी देख रहे हैं आप इन सिठी के माध्यम से हम माता कुदरगरी धेवी धाम जाते हैं ठक चुका हूँ मैं सिठी चड़ते चड़ते देखे दोस्तों यहाँ पर कुदरगरी धेवी धाम जाते हैं यहाँ पर जहरना है पानी अभी हम लोग 30% सीड़ी चड़े हुए हैं और यह हसीन वादियां आपको दिखा रहा हुए यह सबी सरत धालूगण देखिए आप आ रहा है अभी इस मौसम में ज़्यादा भीड तो नहीं रहता है लेकिन फिर भी यहाँ पर लोगों का हमेशा आना जाना रहता है और यहाँ पर देख रहे हैं खुटेश फोटोग्राफर है भाई हम लोग यह ज़रना देख रहे हैं अब यहाँ पर नहाद हो गया राम से सुद्धोगर के आगे जा सकते हैं यह शिड़ी है यह शिड़ी आप देख रहे हैं एकदम उपर खड़ा खड़ा शिड़ी है जिसमें चड़ने में बहुत ही प्राबलम होता है हट्टे-कटे मोटे इंसान को थोड़ा सा दिक्कत होगा चड़ने में दोस्तों आज हम लोग कुदरगडी धाम आये हैं और यहां पर आप देख रहे हैं पीछे पुड़े सरधालू गड़ा है यहां पर कुदरगडी धाम अंदर जाने का रास्ता है तो अभी हम लोग जाएंगे और आपको माता कुदरगडी देवी जी का दर्सन कराएंगे चलन और यहां पर माता कुदर गड़ी देवी धाम यहां पर पूजा पाठ होता है यह यह गंटी है तारे सरफ धालू गड़ा है यहां पर पूजा होता है यह है कुदर गड़ी धान का पिछली हिस्टा जहां पर हवन पूजा किया जाता है और यहां पर नारीयल हो रहा किया है यहां जाल एक्प ब करते हैं यहां झाल झाल